Hello everyone, welcome back to your own channel M.K.BrainTree Students, in today's video we will do a story, the three little pigs As you know, we are doing your lesson number 7, the princess who never smiled यह उस्ती activity number 9 है, जिस्ते वे उसी एक story create करनी है Now let's get started to watch the video दोसी देखो बच्चे एक mind map ताम देता होया है A mind map of a story is given below The name of the story is the three pigs Using the mind map, write your story about the three pigs and the wolf All the hints are used for words are given in the mind map तानो एक mind map देता क्या है जिस्ते help नाल तुसी एक story create करोगे तुसी देखो तुआ अड़ी story दे भी तानो देता होया Straw house, kick to build Wooden house, kick to build And brick house, takes long, very strong तेन तरादे house होते गया जो three little pigs वरा बनाई गये सीगे Straw house केड़ा होंदा जो कानिया वाला काफोस दा कार होंदा ते बहुत जल्दी बन जन्दा लकण दा कार भी बहुत जल्दी बन्दा बढ़ जो इट्टा दा कार है बढ़ा ही strong होंदा तेन बनना ली काफी लंबा टाइम लगता है ठीक है इस्ते वचे एक बिग बैड़ फुल्फ होंदा जो के बहुत अंगरी होंदा किस्ते लिए अंगरी होंदा pigs नूँ खान ले ता देखो की करदा blows down straw house ता जड़ा straw house बने होया उसनों भी खतम करदा ब्लो करदा फूप मार के हवा नाल ठीक हा खतम करदा फिर बोडन हाउस नो भी खतम करदा बट कांट ब्लो डाउन दा ब्रिक हाउस पर उप इट्टा दे बने होय करनो नहीं टा सकता सी देन ही एंटर थो दा चिमनी ता उनने ब्रिक हाउस से वीच जड़ो एंटर किता देख चिमनी दे हल्प नल किता देन इक गेट्स बर्न बाई होट वाटर ता नीचे होथे जड़ो होट वाटर दे वीच हो गिर जान्दा ति उत्थों हो दो और जान्दा सो अपमा इसनों एक अच्छा जा री स्ट्रक्चर देखे अच्छे अच्छे संटेंस ट्रेम करांगे तेक स्टोरी क्रेट हो जाएगे सो लेट्स गेटर लेट्स गेट स्टार्टर तो वाच दा स्टोरी हाउव वीज ग्रेट न्यू संटेंस विद दे हल्प ओफ माइंड में तुसे देखोंगे किते थ्री पिक्स ते पिच्चर बनी हुए तेक बिग प्याड बुल्फा जो के अपने फेस तो है शो कार रहा कि उस तो बहुत पोख लगी हुए पोख किस ती लगी सी he was hungry to eat the three pigs now we will see the story फ्लिए स्टोरी स्टार्ट करने प्याड मूइ स्ट्रीश स्टार्ट करने एक समेंदिल डाल ऐ है त्री लिटल पिक्स वज होन पिक बिटो पीट है वाल पिक बिट हराउव इक पिक पिच पिट हapter पनी हाउवस स्टॉट 있어서 ब्रिक्स तबनाया, they built their houses very quickly, उनने अपने कर बड़ी जल्दी बनाले, and then sang and danced all the day because they were lazy, ओ दोने ही जेड़ी पिक्सी बड़े ही लिजी सी, सारा दिन डांस कर दे और सौंग गंदे रिंदे, इस तो बात की हुंदा बच्चे देखो, the three little pig worked hard all day and built his house with bricks, जो तेसरा पिक हुंदा ओ सारा दिन मेनत कर दा, अधि अपना एक इटांदा कर त्यार करता है, a big bad wolf saw the two little pigs while they danced and play and thought what juicy tender meals they will make, जेड़ा bad पेड़ी यां हुंदा, ओ देड़ी दा कि दोन्नों pigs बड़े ले जी या, dance वगरा कर दे रहें दे, ताँ सोच दा कि आज जो अगर उनननों खाना खाएगा, ओनना दा जेड़ा रात दा खाना किनना जूसीते वधिया हुवेगा, he chased the two pigs and then rain and hid in their house, the big bad wolf went to the first house and halved and puffed and blew the house down in a minute, same जेड़ा था उननों पहला माइन बेपे जस्या ग्या सी कि ओ जेड़ा पेडिया उनना दे करते, अटेक कर दा, पहला उनना दे, जेड़ा कर दा, जेड Frightened little pig ran to the second pig house that was made of sticks, कबराया हुए जेड़ा pig सी गा, वो दूसरे कर दे भी चलाया, जेड़ा कर स्टिक्स ताक बनया हुंदा है, the big bad wolf now came to this house and halved and puffed and blew the house down in hardly any time, same जेस तरह पहला कर बरबाद कर देंदा, मिंटा स्किंटा दे वेच्छी, वो इस करनों भी तबाह कर देंदा सो दोने pig जो लेजी सी गे, उनना को रोण रियानली कोई भी करने सी, क्योंकि उस दा कर कानिया आते काफूस जान स्टिक्स दा बनया हुण करके, ता बुल्फ नूं मिंटा स्केंटा बेची उसनूं तबाह कर देंदा है, now the little pigs were terrified and ran to the third pigs house that was made of bricks, उन दोने ही pigs बड़े ही ता बाज के तिसरे पिगदेकर विच बढ़ जान देहान, जो के इट्टा दा बनया हुआ से, the big bad wolf tried to huff and puff the house made of bricks, but he couldn't, जेड़ा big bad wolf हुण दा, उस दे करनो तोड़न दी कोशिश कर दा, बट ओ रियान नहीं कर सक्या, he kept trying for hours, but the house was very strong, उसने कंटियां तक कोशिश करने जारी रखी, बट ओ अपनी कम देविच सफल नहीं हो सक्या, क्योंके कर बहुत स्ट्रॉंग सी गया, little pigs were safe inside, ति तिनने जेड़े pigs सी गये, उस कार अंदर बिलकुल ही सुरख्यत सन, he tried to enter through the chimney, उसनों एक प्लान आया कि मैं इस इट्टा वाले कर विच कितों दे अंटर करा था, उसने एक चिमनी दे help लई, ता उसने उसने कर विच एंटर की था, but the third little pig boiled a big pot of water and kept it blue the chimney, जेड़ा तीसरा pig सी, उसने एक गरम पाणी नो उबलता होया पाणी, उचिमनी दे बिलकुल, जित्थों दी wolf ने एंटरी किती सी, उस दे बिलकुल निचे रख देता, the wolf fell into and died, जो भी कैसा दिया, जो fell into it and ran away, कुछ भी कैसा दिया, कि जेड़ा पेडिया, जो इस दे बिच गिर गया थे, बुरी तरा दिनाल, बर्न हो गया, इस तो बादो मर गया, you can write, he can rain away from that house, so, I hope के तानों सबनों एक जड़ी स्टोरी या, चंगी तरा समस लगी होगी, the three little pigs and a wolf, please students, subscribe this channel, like and share the video, thank you so much,